गया हवाई अड्डा, वाराणसी हवाई हवाई अड्डा, दिल्ली हवाई अड्डा, राजभवन, पीएम हाउस और राष्ट्रपति आवास एवं अन्य सभी संवेदनशील कई अन्य जगहों का नाम अंकित था तथा उसके संबंध में धमकी अंकित था।
नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सरकारी आवास को ड्रोन से उड़ाने की धमकी देने वाला bihar से इंजीनियर गिरफ्तार हुआ है। बड़ी बात यह है कि ऐसा आ, इंजीनियर की तरफ से न सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी के आवास को उड़ाने की धमकी दी गई थी, बल्कि आ, patna, वाराणसी समेत देश के प्रमुख एयरपोर्ट और स्टेशन को उड़ाने की भी धमकी दी गई थी। और उसके बाद जो है bihar पुलिस हरकत में आई और उसके बाद गया से इंजीनियर की गिरफ्तारी की गई है। बड़ी बात यह है कि फोन कॉल पर दी गई इस धमकी से अचानक से हड़कंप मच गया था। भारत के सीमावर्ती, खासकर जो पाकिस्तान से लगे हुए इलाके हैं, वहां पर लगातार ड्रोन से हमला जो है वो किया जाता रहा है और ऐसे में ड्रोन से हमला किए जाने की इस धमकी के बाद से जो है एजेंसियां अलर्ट पे आ गई और उसके बाद बर्खास्त किए गए bihar के सिंचाई विभाग के इंजीनियर विनीत को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राज्यपाल आवास, जंतर मंतर रेलवे स्टेशन समेत गया, patna व वाराणसी एयरपोर्ट उड़ाने की धमकी देने वाले व्यक्ति को गया पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। धमकी देने वाला सिंचाई विभाग के अभियंता में बर्खास्त इंजीनियर विनीत कुमार है। bihar और मध्य प्रदेश में विनीत कुमार के खिलाफ सात मुकदमे लंबित हैं। मध्य प्रदेश के जबलपुर में गोला बारूद की खरीद फरोख्त करने के आरोप में भी विनीत कुमार पहले भी जेल जा चुका है। सिविल लाइन थाना क्षेत्र से गिरफ्तार हुए विनीत कुमार से गहनता से पूछताछ की गई, जिसके बाद उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। विनीत के गिरफ्तार होने के बाद पुलिस राहत की जो है वो सांस ले रही है। गया के एसएसपी आशीष भारती ने बताया है कि इसमें आपसी विवाद में धमकी भरा पत्र जो है कई नामों को अंकित कर फंसाने के लिए साजिश रची गई थी। उनके मुताबिक दो मार्च को वाराणसी एयरपोर्ट के डायरेक्टर को एक धमकी भरा पत्र मिला। पत्र में होली के दिन यानी कि आठ मार्च को ड्रोन व केमिकल से गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट, वाराणसी एयरपोर्ट सहित अन्य स्थानों पर हमले करने की धमकी का जिक्र था। तो पत्र में गया के तीन महिला समेत सत्ताईस लोगों के नाम और पते अंकित थे, जिसमें गया के तीन महिलाओं में जो कि डॉक्टर व शिक्षक हैं, उनके सत्यापन और जांच में फेक निकले और इस जांच क्रम में धमकी देने वाले आरोपी विनीत कुमार को की गिरफ्तारी हो गई है।
कुछ दिनों पहले गया एयरपोर्ट के निदेशक के माध्यम से एक पत्र प्राप्त हुआ था, जिसमें जो पत्र ओरिजिनली वाराणसी हवाई अड्डा के निदेशक को लिखा गया था और उस पत्र में गया हवाई अड्डा, वाराणसी हवाई हवाई अड्डा, दिल्ली हवाई अड्डा, राजभवन, पीएम हाउस और राष्ट्रपति आवास एवं अन्य सभी संवेदनशील कई अन्य जगहों का नाम अंकित था तथा उसके संबंध में धमकी अंकित था कि आगामी जो होली का पर्व आ रहा है आठ तारीख को उस दिन ड्रोन के माध्यम से उसमें हमला करने की बात अंकित की गई थी। तथा उस पत्र में कई लोगों के नाम अंकित किए गए थे कि इनके द्वारा इस प्रकार की घटना कारित की जा सकती है। इस सूचना को काफ़ी गंभीरता से लिया गया था तथा सूचना मिलते ही इसमें जांच प्रारंभ किया गया था। प्रारंभिक जांच में पाया गया कि जिन लोगों का नाम गया जिले के जो लोग शामिल, जिनका नाम उसमें अंकित किया गया था, वो तीन महिलाओं का नाम उसमें अंकित किया गया था और उसमें से सत्यापन के बाद पाया गया कि कि वो उनकी संलिप्तता इसमें नहीं है। उसमें से एक डॉक्टर थे और तथा एक शिक्षक थे। फिर इसमें और अग्रतर जांच की गई तो काफ़ी आसूचना संकलन किया गया तो पाया गया कि एक व्यक्ति जिसका नाम विनीत कुमार है, उसके द्वारा इस प्रकार का पत्र अंकित लिखा गया है और उसके उसको जब उससे कड़ाई से पूछताछ की गई तो उसके पास से जो पत्र उसने भेजा था वो फोटोकॉपी भेजा था और उसके पास से ओरिजिनल पत्र लिखा हुआ उसको बरामद किया गया है। और तथा उससे जब अग्रतर जब आगे पूछताछ की गई तो उसके द्वारा बताया गया कि उसको कई लोगों से विवाद चला रहा है, उसके घर वालों से विवाद चला रहा है, कई अन्य लोगों से भी विवाद चला रहा है और उन लोगों को फंसाने की नीयत से उसके द्वारा कई लोगों का नाम दिया गया है तथा कुछ लोगों का नाम उसको उसके द्वारा पुलिस को दिग्भ्रमित करने के लिए तथा आ, मामले को और गंभीर बनाने के लिए भी उसमें से कई लोगों का नाम उसके द्वारा अखबार से अखबार से देख करके उसके द्वारा बताया गया कि कई लोग नाम उसमें बदलने के लिए अखबार में कुछ उसको छपवाते हैं तो वहाँ से भी नाम उसके द्वारा लेकर के उस पत्र में अंकित किया गया है ताकि मामले को गंभीर बनाया जा सके तथा पुलिस को दिग्भ्रमित किया जा सके। अभी तक जो जांच हुई है उसमें पता चला है कि इसके ऊपर पूर्व में भी छः केसेज हैं। ये व्यक्ति पूर्व में।
तो विनीत कुमार इसी तरह की घटनाओं की वजह से जो है वो बर्खास्त किया जा चुका जा चुका है। सिंचाई विभाग में इंजीनियर के पद पर काम करता था और उसके बाद से वो अब जानबूझ करके इस तरह के कृत्य करता है जिससे कि एक सेंसेशन पैदा हो और पुलिस के लोग परेशान हो। बड़ी बात यह है कि चिट्ठी के सहारे ऐसे धमकी को देने की कोशिश की गई जो कि सबसे पहले गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अधिकारियों के पास पहुंची और उसके बाद इस पूरे मामले की जांच शुरू की गई। जिस पत्र में bihar के patna और गया जंग जो एयरपोर्ट्स हैं उसके साथ साथ रेलवे स्टेशन, जंतर मंतर, प्रधानमंत्री मोदी का आवास, राष्ट्रपति भवन के साथ साथ जो है लाल किले जैसे जो महत्वपूर्ण, जंतर मंतर जैसे जो महत्वपूर्ण दर्शनीय स्थल हैं उनको बम से और केमिकल हमले से उड़ाने की धमकी दी गई थी। जाहिर तौर पर पुलिस ने तत्परता से इस पूरे मामले की जांच की और जांच करने के बाद आरोपी विनीत को गिरफ्तार किया गया। विनीत से हुई पूछताछ के बाद विनीत ने तमाम आरोपों को जो उनके ऊपर लगाए गए थे उसे कबूल कर लिया है। अपना जुर्म कबूल करने के बाद इस बात का खुलासा हुआ है कि विनीत के नाम देश के अलग अलग राज्यों में करीब सात मामले दर्ज हैं, जिसमें इसी तरीके से जानबूझकर के सेंसेशन पैदा करना, धमकी भरे पत्र देना और जो है एक तरीके से हमला करने जैसी बात शामिल है। बड़ी बात यह है कि इस पूरे मामले के सामने आने के बाद गया के एसएसपी ने इस पूरे मामले का न सिर्फ इस पूरे मामले पर जो है तुरंत एक्शन लिया, बल्कि जो जो इस पूरे मामले के पीछे जो साजिश करता था विनीत, उसे भी गिरफ्तार कर लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत देश के आ, कई लोगों के खिलाफ ये चिट्ठी लिखी गई थी, कई महत्वपूर्ण भवनों का जिक्र था इसमें और उसे ड्रोन हमले से उड़ाने की बात कही गई थी, जिसके बाद इस खुलासे से जो है वो हड़कंप मच गया था। हालांकि पुलिस ने वक्त रहते इस पूरे मामले का पटाक्षेप किया है और जो भी लोग इस मामले में शामिल थे, यानी कि जो विनीत था, उसकी गिरफ्तारी भी कर ली गई है। फिलहाल इस पूरे मामले में पुलिस की जांच चल रही है। जो भी अपडेट होगी देंगे News4Nation पर। नमस्कार।